आपका स्वागत है आज हम आपके साथ ठाकुर्ची की ड्रेस का एक डिजाइन शेयर करेंगे ये देखिए सबसे पहले हमने चॉली तयार करके उसका फ्लैट गहरा तयार कर लिया है एक दो तीन चार पाँच टोटल गहरे में पाँच रो बनाई है इसके आगे हम यहाँ पर एक लेस लगाएंगे और लेस का बोर्डर बनाएंगे तो लेस का डिजाइन आपके साथ शेयर करना चाहते हैं देखिए सबसे पहले हम नोट लगा लेंगे देखिए नोट लगाने के बाद एक दो तीन चार पाँच छेयर टोटल सिक्स चेन बनाएंगे फर्स्ट चेन में जोइन करके देखिए एक ये लूप बनाएंगे ये जो त्री चेन लिया हमने तीन चेन ये हमारा फर्स्ट डबल ग्रोश्या अब उसके आगे इसके अंदर हॉल के अंदर हम डबल ग्रोश्या करेंगे ये एक हो गया ये दो तीन चार पांच तो फ्रेंट्स इसके अंदर टोटल दस डबल ग्रोश्या बना लेंगे देखे फ्रेंट्स तीन की चेन हो गई और उसके अलावा नो डबल ग्रोश्या हमने इसके अंदर बनाए तो टोटल टैन डबल ग्रोश्या हो गई तो अब इसको इस तरह से टर्ण करेंगे और हम तीन चेन लेंगे यह जो तीन चेन लिए हमने यह हमारा फास्ट डबल क्रोशा है एक चेन और लेंगे यह चेन हमारी सेंटर की चेन हो जाएगी अब हर एक चेन के उपर एक एक चेन सेंटर में लेते हुए एक डबल क्रोश्या करते जाएंगे एक चेन एक डबल क्रोश्या एक भी हमने स्किप नहीं करना छोड़ना नहीं है दस के उपर दस डबल क्रोश्या तयार कर लेने हैं इस तरह से ठीके फ्रेंट्स ये पूरा कर लिया हमने देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस टोटल दस के उपर हमने दस डबल क्रोशा किये है अब इसको इस तरह से टर्न कर लेंगे तीन डबल तीन चेन लेंगे तीन चेन लिया हमने अब पहले वाले ये होल को छोड़के नेक्स्ट होल के अंदर एक डबल क्रोशा करेंगे देखिए इस तरह से अब तीन चेन लेंगे ये जो तीन चेन है ये हमारा फिर्स डबल क्रोशा है इसके अलावा इस लूप के अंदर हम पांच डबल क्रोश्य और करेंगे एक, दो तीन चार पांच छे अब ये टोटल छे हो गए एक तो तीन की चेन हो गई उसके अलावा पांच हमने इसके अंदर और बनाए तो ये टोटल सिक्स डबल क्रोश्य हो गए अब नेक्स्ट नेक्स्ट होल के अंदर हम इसको इस तरह से जोइन कर देंगे जोइन कर दिया ये हमारी एक पैटल बनकर तयार हो गई देखें फिर से तीन चेन लेंगे नेक्स्ट होल के अंदर एक डबल क्रोश्य करेंगे फिर से तीन चेन लेंगे इसको हम एक डबल क्रोश्या मानेंगे ये दो तीन चार पांच और ये छे अब इसको नेक्स्ट होल के अंदर जोईन कर देंगे तीन चेन ले लेंगे नेक्स्ट हॉल के अंदर एक डबल क्रोश्या करेंगे तीन चेन लेंगे ये हमारा फर्स डबल क्रोश्या हो गई और इस हॉल के अंदर पांच डबल क्रोश्या बनाएंगे टोटल सिक्स कर लेंगे हम ये तीन हो गए चार पांच छे ठीक है फ्रेंट्स नेक्स्ट हॉल के अंदर इसको इस तरह से हम जॉइन कर देंगे तीन चेन लेंगे नेक्स्ट हॉल के अंदर हम डबल ग्रोश्या करेंगे तीन चेन लेंगे इसको काउंट करेंगे और उसके अलावा पाँच ओर बनाएंगे टोटल सिक्स डबल क्रोशे हो जाएंगे एक दो तीन चार पांच छे इस हॉल के अंदर हम लास्ट हॉल के अंदर इसको जोइन कर देंगे देखे फ्रेंट्स इस तरह से ये हाफ फ्लार का पैटन तयार हो गया अब इसके बाद हम 15 चेन लेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारे बारे तेरे छोदे पंदरे ये हमने टोटल 15 चेन ले ली अब एक दो तीन चार पांच छे शिक्स चेन के अंदर हम इसको जोईन कर देंगे देखिए इस तरह से एक लूप तयार करेंगे ठीक है फ्रेंट्स देखिए हम इसको इस तरह से सीधा रखेंगे ये देखिए ये सीधी साइड है ये उल्टी साइड है तो सीधी साइड इस तरह से हमने इसको चेन को भी सीधा रखा और ये देखे 6 चेन में जोइन करके हमने एक लूप तयार किया है ऐसे इसको फ्लार को उल्टा रखेंगे और लूप को भी उल्टा रखने से ये हमारा ये फ्लार सीधा बना है तो ये हम दूसरा फ्लार शुरू करने जा रहे हैं ये भी सीधा बनेगा देखिए तीन चेन लेंगे ये हमारा फ्रस्ट डबल क्रोश्या हो गई अब इसको ऐसे पीछे करके इस हॉल के अंदर यहाँ है ऐसे है डबल क्रोश्या बनाएंगे ये दो हो गए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो और ये तस देखिए फ्रेंट्स जैसे हमने यहां पर टेन डबल क्रोश्या बनाए थे ऐसे ही यहां पर भी टेन डबल क्रोश्या बना दिये ये जो है हमने इसको देखिए दोनों साइड ये फ्लार सीधा है ये भी सीधा आ इसी सरा से हमने ऐसे टर्न करके लिया इसको ठीक है अब देखिए अब इसको इस साइड गुमा के इसकी बैक साइड से चार चेन लेंगे एक दो तीन चार तीन की जो चेन है वो हमारा डबल क्रोश्या और एक चेन सेंटर में आ जाएगी अब देखिए हर एक चेन के उपर एक एक सेंटर में चेन लेंगे और एक एक डबल क्रोश्या करेंगे एक चेन एक डबल क्रोश्या एक चेन एक डबल क्रोश्या इस तरह से सभी दस के उपर दस बार हम बना लेंगे ठीक है फ्रेंट्स दस के उपर दस बनाएंगे जैसा कि इसमें बनाए थे देखे फ्रेंट्स यह हमने दस बार बना लिया अब इसको इस तरह से सीधा करेंगे सीधा करने के बाद तीन चेन लेंगे तोड़गे, second hole के अंदर एक double crochet करेंगे, तीन chain लेंगे, तीन chain लेने के बाद इसको flower को हम यहां से join कर देंगे, यहां पर, यह देखिए, यह वाली पत्ती, यह वाली पत्ती से चूड़ जाएगी, यह देखिए, यह जो इसकी, एक, दो, तीन, थर्ड chain है, इसको flower को सीधा रखके, इधर कोने में, इसको यहां पर जूड़ देंगे, देखिए, यह जूड़ गया, अब इसके अंदर, यह हमारा जो हमने तीन की chain ली, यह हमारा first double crochet हो गया, अब इस hall के अंदर, पाँच double crochet और करेंगे, तो total six double crochet हो जाएंगे, और हमारी petal तयार हो जाएगी, ठीक है friends, यह देखिए, एक, दो, तीन, चार, चार, पाँच, छे, इस तरह से एक petal से दूसरी petal को हमने जोईन कर दिया, देखिए, अब next hall के अंदर, हम इसको जोईन करेंगे, तीन चेन लेंगे, और next hall के अंदर, एक double crochet करेंगे, तीन चेन लेंगे, यह हमारा first double crochet, यह second, यह third, यह fourth, यह fifth double crochet, और यह sixth double crochet, टोटल six double crochet बना के हमने second petal तैयार कर ली, next hall के अंदर इसको जोईन करेंगे, उसके आगे फिर से तीन चेन लेंगे, और next hall के अंदर double crochet करेंगे, तीन चेन लेंगे, और इस hall के अंदर पांच बार double crochet करेंगे, तो petal तैयार हो जाएगी, तीन हो गई, चार, पांच, और यह छे, देखिए, इस hall के अंदर जोईन करेंगे, देखिए, प्रेंट्स, तीन चेन लेंगे, इस hall के अंदर double crochet करेंगे, तीन चेन लेंगे, और इस hall के अंदर पांच double crochet करके, लास्ट पैटल तैयार कर लेंगे, यह चे हो गई, टोटल double crochet, और यह last hall के अंदर हम इसको जोईन कर देंगे, और यही से हम अपनी 15 chain बनाएंगे, 15 chain, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंद्रा, और एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, सिक्स चेन के अंदर हम इसको जोईन कर देंगे, और इसी तरह से, इधर से, यह सीधा आए, देखिए, और इसको इसी तरह से हमने, ऐसे रखते हुए, तीन चेन लेनी है, और इसके अंदर, दस डबल, एक, तो, यह तीन की चेन हो गई, हॉल के अंदर, नो डबल क्रोशिया और करेंगे, टोटल हम, दस डबल क्रोशिया बना लेंगे, तो, फ्रेंट्स, इसी तरह से, हम, हाफ लार की लेस तियार करते जाएगे, देखिए, यहाँ पर, इसी तरह से, हाफ लार बनाएगे न, यह, 10 डबल क्रोशिया इसके अंदर हो जाएगे, फिर, यहाँ पर, जब हम, यह पेटल जैसे, हमने, यहाँ पर जोइन की थी, हमने कंप्लीट कर लिया है लैस को अब देखिए लास्ट में यहां पर हम नाइन चेन लेकर एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो नाइन चेन लेकर यहां पर जहां से शुरू किया था वहां पर जोइन कर देंगे यहां पर ठीक है फ्रेंट्स यहां पर हम इसको जोइन कर देंगे देखिए हमने जब इसको गेरे में इस तरह से रख कर देख लिया है कि हमारा गेरे के चार और पूरा आ रहा है यह सरकल तब हम हम इसको चेन बना कर जोइन कर देंगे ठीक है फ्रेंट्स और जब हम इसको शुई धागे से लेस को सिलेंगे तो यह पैटल को इस पैटल को इस पैटल के साथ जोइन करेंगे इस तरह से जैसे कि दूसरी petals join हो रही है आपस में यह देखिए यह petals join हो रही है ऐसे यह जो open है इसको हम सुई धागे से जब सिलेंगे तो इसको join कर देंगे तो यह less को रख कर देख लीजिएगा dress के according size complete हो जाए तो इस तरह से extra थोड़ा धागा सिलने के लिए लंबा छोड़कर बागी cut कर देंगे और इसको needle की help से हम सिल लेंगे ठीक है फ्रेंट्स तो तो देखें फ्रेंट्स इस तरह से हम इसको धागे को नोट लगा लेंगे और इसको back side से शुरू करेंगे सिलना यहां से इसको उपर रखेंगे इसके और यहां से सिलते जाएंगे एक स्टीच इदर से लेंगे एक स्टीच यहां से लेंगे दुनों का एक स्टीच उठाएंगे green color जो है वो उपर आए और यह जो घेरे का yellow chain दिख रहा है उसको हम नीचे दबा देंगे इस तरह से स्टीच लगाते जाएंगे और इनको सिल लेजिए तो फ्रेंट्स आपको पूरा कर लिए देखे फ्रेंट्स हमने सिलाई लगा कर चार और ड्रेस को पूरा कर लिया है यह जो चेन बनाई थी हमने सेंटर में इसको ऊपर की और हमने सेट किया है सुई धागे से और लास्ट में यह जो पैटल है इसको भी हमने सुई धागे से जोईन कर दिया है इनको थो हम सब को बीच में करते जा रहे थे लास्ट की जो दो राउंड को इसको जोईन किया तो हमने ये पैटल को निडिल की हल्प से जोईन कर दिया तो फ्रेंड्स देखिए जैसे कि हमने यहां पर दस डबल क्रोशिया लिये थे तो आप यहां पर बारा लेकर इस तरह से यह एक दो तीन चार पैटल आई है तो आपकी पांच पैटल आएंगी तो इस तरह से आप इनको चाहे तो बड़ा बिना सकते हैं और देखे जैसे कि मैंने यह मोटी वूल लगाई थी तो इसका टेक्स्चर मोटा है वूल का तो इसलिए यह लेस में कम फ्लार्स आएं अगर आप बारीक उन से बनाते हैं तो यह फ्लार जादा बनेंगे ठीक है फ्रेंड्स तो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट कर के जुरूर बताईएगा तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू फ्रेंड्स